Hello friends, welcome again. Friends, आज इस वीडियो के अंदर हम लोग म्यूचुअल फंड कंपैरिजन के बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं। आज इस वीडियो के अंदर हम लोग तीन स्कीम्स को यहाँ पर देखने वाले हैं। Axis long term equity fund, Aditya Birla का Sun Life equity 96 tax relief fund, Mirae assets का टैक्स सेवर फंड। सो जैसा कि यहाँ पर मार्केट काफ़ी हाई बना रहा है और हम लोगों को थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च से पहले पहले अगर हम लोगों को ELSS schemes के अंदर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना है तो कौन सी स्कीम में हम लोग करें और कितना अमाउंट अभी हम लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कौन सी बेस्ट स्कीम होगी मेरे लिए यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के लिए, उसके बारे में इस वीडियो के अंदर आज हम लोग बात करने वाले हैं। तीन यहाँ पर ऐसी स्कीम है जहाँ पर मोस्टली जो इन्वेस्टर्स है वो कंफ्यूज हैं अभी कि एक्सिस का लॉन्ग टर्म इक्विटी फंड ले या फिर 96 फंड के अंदर जाए या फिर जो मिराए टैक्स सेवर फंड है उसके अंदर हम लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करें। सो इस पर्टिकुलर रिव्यू को आप शुरू से एंड तक जरूर देखना। कंपैरिजन को यहाँ पर देखने वाले हैं, जैसे कि यहाँ पर थ्री ईयर का सी ए जी आर रिटर्न क्या है, इसका स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है, अल्फा क्या है, एक्सपेंस रेशियो क्या है, कितना आप मिनिमम यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और कई सारे फैक्टर्स अभी हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। सो पूरा वीडियो अगर आप एंड तक जरूर देखेंगे तो आपको काफ़ी यहाँ पर चीज़ें क्लियर हो जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं इसकी ऑब्जेक्टिव की। तीनों स्कीम का अगर हम लोग ऑब्जेक्टिव यहाँ पर लें तो तीन साल के लिए आपका फंड यहाँ पर लॉक रहेगा, मतलब हर एक इन्वेस्टमेंट अगर आप एसआईपी करते हैं तो वो लॉक रहेगा या फिर वन टाइम में अगर आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो वो लॉक रहेगा। यहाँ पर ऑब्जेक्टिव इस तरीके से रखा गया है कि आपको लॉन्ग टर्म में वेल्थ क्रिएट हो और फंड अगर आपका लॉक रहेगा सेक्शन 80C के तहत आपको यहाँ पर टैक्स बेनिफिट मिलेगा। अभी करंट एनएवी की बात करें एज ऑन इलेवेंथ ऑफ मार्च तक तो Axis long term equity fund की जो एनएवी है वो है 46.0, मेरा एसेट टैक्स सेवर की जो एनएवी है वो 17.8, वैसे ही टैक्स रिलीफ 96 की जो एनएवी है यहाँ पर 32.6 है। सो एज ऑन इलेवेंथ मार्च तक की एनएवी को हम लोग यहाँ पर कंसिडर कर रहे हैं। ऑब्जेक्टिव को हम लोग यहाँ पर क्लियर कर चुके हैं। सेक्शन 80C के अंदर आपको टैक्स बेनिफिट मिलेगा, थ्री ईयर के लिए यहाँ पर आपका फंड जो है वो लॉक रहेगा। सो यहाँ पर बात कर लेते हैं बेंचमार्क की। तो बेंचमार्क इसका S N P B S E two hundred है, यानी कि तीनों स्कीम का, एक्सिस का, आदित्य बिरला का और मेरा एसेट टैक्स सेवर का, तीनों का जो बेंचमार्क है वो यहाँ पर S N P B S E two hundred है। सो अभी हम लोगों को जब भी फंड को कंपैरिजन करना है तो इसके बेंचमार्क से हम लोग यहाँ पर कंपेयर करेंगे जो कि है बी एस ई 200। तो हमको ट्रैक जो इंडेक्स करना है वो है बी एस ई 200 यहाँ पर। सबसे पहले बात कर लेते हैं डेट ऑफ लॉन्च की, यानी कि जो एक्सिस का लॉन्ग टर्म इक्विटी फंड है वो लगभग 10 साल पुराना है, 2009 में ये फंड लॉन्च हुआ था यहाँ पर। वहीं आदित्य बिरला का जो टैक्स रिलीफ 96 फंड है उसको लगभग यहाँ पर 23 साल हो चुके हैं, मार्च 96 के अंदर ये फंड यहाँ पर लॉन्च हुआ था। इसके कंपैरिजन में अगर हम लोग बात करें तो मीरा एसेट का जो टैक्स सेवर फंड है वो लगभग यहाँ पर साढ़े तीन साल ही पुराना है, 2015 के दिसंबर में ये फंड यहाँ पर लॉन्च हुआ था। तो सबसे पहले अभी हम लोग देख लेते हैं C A G R return three years के अंदर क्या डिलीवर किए इन फंड्स ने यहाँ पर। सो एक्सिस के अंदर अगर हम लोग देखें तो 15.8 है ये, टैक्स रिलीफ 96 के फंड के अंदर 16.5 आपको देखने को मिलेगा, यानी कि थ्री ईयर का जो सी ए जी आर रिटर्न है वो कितना मिल रहा है हम लोग को। और मीरा एसेट्स के अंदर अगर हम लोग बात करते हैं तो वो होगा 23.8%, लगभग 24% के आसपास आपको रिटर्न्स डिलीवर्ड इस फंड ने यहाँ पर किए हैं।
अभी बात कर लेते हैं फाइव ईयर के सीएजीआर रिटर्न। कई सारे लोग पाँच पाँच साल के लिए भी फंड होल्ड कर देते हैं इसके अंदर, तो 19.9% का आपको सीएजीआर रिटर्न देखने को मिलेगा फाइव ईयर के अंदर। वहीं सिमिलर है आदित्य बिरला टैक्स रिलीफ 96 फंड के अंदर आपको 19.6 देखने को मिलेगा। और अभी हमारे पास फिगर अवेलेबल नहीं है क्योंकि जो फंड है वो उसको पाँच साल यहाँ पर नहीं हुए। सबसे इंपॉर्टेंट फिगर यहाँ पर अभी आने वाले हैं हमारे पास अल्फा और बीटा के। एक्सिस के अंदर 0.44 का अल्फा आपको मिल रहा है। अल्फा क्या होता है इसके बारे में मैंने एक डिटेल वीडियो यहाँ पर बनाया हुआ है, उसके अंदर मैंने एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की कोशिश की है। आप उस वीडियो को ज़रूर देखें क्योंकि ये अगर आप अल्फा वाला वीडियो नहीं देखेंगे तो ये कॉन्सेप्ट हमेशा के लिए डाउट बना रहेगा हमारा कि अल्फा एग्जैक्टली में क्या हमारे फंड को इंपैक्ट करता है। सो इस वीडियो को आप जरूर से यहाँ पर देखें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। वहीं आदित्य बिरला का टैक्स रिलीफ 96 फंड है, उसका जो अल्फा हमको मिल रहा है वो 1.54 मिल रहा है। बट यहाँ पर मेरा एसेट टैक्स सेवर का जो अल्फा देखेंगे आप तो वो है 6.80। सो काफी पॉजिटिव अल्फा हमको देखने को मिला है मेरा एसेट टैक्स सेवर फंड के अंदर। बात कर लेते हैं सिस्टमेटिक रिस्क क्या है तीनों फंड्स के अंदर। अगर हम लोग एक नजर के अंदर देखें तो 0.96, 0.98, तो लगभग सिमिलर यहाँ पर रिस्क हमको देखने को मिलती है। बट अगर सेम लेवल ऑफ रिस्क अगर हम लोगों को लेना है सो ऐसे में हमारे पास फिर 6.80 जहाँ पर अल्फा हमको मिला है, पॉजिटिव अल्फा मिला है, तो वहाँ पर हम लोग जाना पसंद करेंगे। बट कहीं ना कहीं यहाँ पर अभी हम लोगों को और फैक्टर्स देखना जरूरी है। देख लेते हैं हम लोग स्टैंडर्ड डेविएशंस को। सो यहाँ पर 14.65, 14.56 और 14.90, काफी डिफरेंस नहीं है स्टैंडर्ड डेविएशन के अंदर, बट यहाँ पर चौदह, साढ़े चौदह परसेंट का स्टैंडर्ड डेविएशन आपको देखने को नजर आ रहा है। बट अगर हम लोग यहाँ पर देखें कि हम लोगों को बीटा और स्टैंडर्ड डेविएशन बिल्कुल सेम मिल रहे हैं तो फिर हम लोग फंड को कैसे चूज करें। सो कई सारे लोग फिर एक्सपेंस रेशियो की तरफ जाते हैं। ये अभी हम लोग बात कर रहे हैं डायरेक्ट mutual funds की, तो यहाँ पर 0.95 का एक्सपेंस रेशियो देखने को मिलेगा। वहीं ABSL के अंदर आपको 1.06 का एक्सपेंस रेशियो देखने को मिलेगा। बट सबसे अच्छी बात है यहाँ पर मेरा एसेट टैक्स सेवर के साथ में आपको 0.32% का एक्सपेंस रेशियो देखने को मिल रहा है। सो दो पॉजिटिव चीज हमको यहाँ पर देखने को मिली, इनफैक्ट तीन यहाँ पर। एक तो थ्री ईयर का जो सीएजीआर रिटर्न है वो 23.8% है, वहीं जो इसका अल्फा है सेम लेवल ऑफ रिस्क पे 6.80 है और एक्सपेंस रेशियो भी इसका कम है। सो, यहाँ पर डेफिनेटली यहाँ पर हम लोग को जो मेरा एसेट का टैक्स सेवर फंड है उसकी तरफ हमारा मूड बनता है कि हम लोग वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करें। बट कुछ और हम लोग अभी फैक्टर्स देखते हैं, उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कौन सी स्कीम के अंदर यहाँ पर जाना है। यहाँ पर टैक्स बेनिफिट आपको तीनों स्कीम्स के अंदर मिलेगा। ELSS के अंदर जो बेनिफिट मिलता है सेक्शन 80C से। सबसे इंपॉर्टेंट फिगर यहाँ पर आने वाला है AUM का, एसेट्स अंडर मैनेजमेंट। मैनेजमेंट के पास कितना एसेट्स यहाँ पर है। कई सारे लोग हमारे जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो ये भी सोचते हैं कि हम लोग को ज़्यादा AUM वाले फंड्स के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। एक एवरेज AUM अगर हम लोगों को मिल रहा है तो वहाँ पर हम लोग फंड में इन्वेस्ट करें ताकि उसमें रिटर्न्स हमको फ्यूचर में देखने को मिल सके। सो ये फंडा कैसा होता है, क्यों ऐसा होता है कि ज़्यादा AUM के साथ हमको इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, इसको हम किसी और वीडियो के अंदर समझेंगे। बट अभी आप ये समझे कि आपको जो एसेट्स अंडर मैनेजमेंट चाहिए वो ना ज़्यादा चाहिए ना ज़्यादा कम चाहिए। सो ऐसे में हमारे पास जो एक्सिस का AUM आता है यहाँ पर वो आता है 17,000 करोड़ के आसपास।
सो काफ़ी ज़्यादा एयूएम हमको देखने को मिल रहा है यहाँ पर। वहीं आपके स्क्रीन पे दिखा रहा है कि जो Aditya Birla Sun Life tax relief 96 fund का जो एयूएम है वो लगभग 7000 करोड़ के आसपास आपको दिख रहा है। एज कंपेयर टू अगर हम लोग बात करें दोनों से तो मीरा एसेट का यहाँ पर 1300 करोड़ के आसपास आपको देखने को नजर आ रहा है। अगर आप यहाँ पर एज ऑफ फंड को कंसिडर नहीं कर रहे हैं सो ऐसे में हमारे पास यहाँ पर मीरा एसेट का टैक्स सेवर फंड काफी अच्छा निकल के आ रहा है, आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तीनों स्कीम्स के अंदर अगर आपको इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो मिनिमम 500 का इन्वेस्टमेंट आपको करना पड़ेगा। आप चाहे यहाँ पर एसआईपी करें, चाहे लमसम अमाउंट या वन टाइम इन्वेस्ट करें, मिनिमम आपको 500 रुपीज़ का अमाउंट तीनों स्कीम के अंदर यहाँ पर इन्वेस्ट करना है। अभी डिपेंड करता है इन्वेस्टर टू इन्वेस्टर की वो कौन सा फंड यहाँ पर सिलेक्ट करता है। बट अगर मैं यहाँ पर चॉइस करूंगा मेरे फंड्स के लिए तो मैं यहाँ पर ABSL tax relief 96 fund के साथ जाऊंगा। हो सकता है कि आप में से कई सारे लोग मेरा एसेट टैक्स सेवर के साथ जाएं, बट एक्सिस को मैं यहाँ पर अवॉइड कर सकता हूँ। मैं या तो ABSL के साथ जाऊंगा या फिर मेरा एसेट के साथ जाऊंगा, या फिर कोई पोर्टफोलियो बना रहा है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का यहाँ पर तो वो सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव भी कर सकता है। It's up to you. So आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर अपने पोर्टफोलियो को बना सकते हैं। अभी तीनों स्कीम को कंपैरिजन करने में हमको ये निकल के आ रहा है कि तीनों का जो बेंचमार्क है वो BSE 200 है। तो अभी हम लोग को जो इंडेक्स ट्रैक करना है वो निफ्टी 50 नहीं करना है, अभी हम लोग को जो इंडेक्स ट्रैक करना है वो BSE 200 को करना है। सो ऐसा क्या रहा कि मिराए एसेट के अंदर आपको ज्यादा रिटर्न्स यहाँ पर देखने को मिले। तो पोर्टफोलियो को हम लोग एक बार यहाँ पर देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ पर कौन कौन सी कंपनीज के अंदर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया गया था। सो ABSL की बात करें तो यहाँ पर हमको 7.5% का हनीवेल के अंदर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है, फिर रिलायंस के अंदर है 7.2% का, 6.8% का इन्वेस्टमेंट जिलेट इंडिया के अंदर है। सो यहाँ पर इन तीन कंपनीज के अंदर सबसे ज़्यादा एक्सपोजर है। वहीं एक्सिस लॉन्ग टर्म इक्विटी की बात करें तो TCS के अंदर 9.1% का इन, लो, इन लोगों ने एक्सपोजर बनाया हुआ है। उसके बाद 8.1% का HDFC के अंदर है और 7.4% का एक्सपोजर हमको देखने को मिल रहा है पिडिलाइट इंडस्ट्रीज के अंदर। फिर बजाज फाइनेंस है, कोटक है। सो ऐसी सारी कंपनीज आपको दिख जाएगी जहां पर आपने सभी के नाम सुने होंगे। इन्फो एज है यहाँ पर, नौकरी डॉट कॉम जो वेबसाइट आपने देखते हैं यहाँ पर, टोरेंट पावर है, मारुति सुजुकी है, HDFC finance वाली कंपनी है, कोटक महिंद्रा है। बट आप यहाँ पर ABSL 96 का पोर्टफोलियो देखेंगे तो आपको सारी कंपनीज यहाँ पर नहीं दिखेगी। शॉपर्स स्टॉप है, थॉमस कुक है, HDFC है, सुंदरम है। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो, जो नॉर्मली हम लोग कंपनीज नहीं देखने को मिलती है ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। सो काफ़ी अच्छा पोर्टफोलियो मुझे लगता है ABSL का यहाँ पर। वहीं बात करते हैं मेरा एसेट के अंदर कहाँ पर इन्वेस्टमेंट है, तो HDFC के अंदर 8.2% का, एक्सिस बैंक के अंदर 5.5% का, तो बैंकिंग के अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छा पोर्शन कवर किया हुआ है। रिलायंस को यहाँ पर 5.3% का एक्सपोजर दिया है, रिलायंस को यहाँ पर 7.2 का दिया था ABSL ने। ICICI bank है तो यहाँ पर आप देख के चलिए कि बैंकिंग सेक्टर के अंदर 5% यहाँ पर, 8.2% यहाँ पर और 5.5% यहाँ पर। सो लगभग काफ़ी ज़्यादा एक्सपोजर लग रहा है मुझे बैंकिंग के अंदर यहाँ पर। और फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हमको यहाँ पर मिल जाता है। सो देखा जाए तो 5 और 5 10 और लगभग 20-22% के आसपास बैंक है यहाँ पर। सो अगर आपको ये भी फैक्टर देखना जरूरी है कि पोर्टफोलियो में है क्या। उसके बाद हमको मिलता है यहाँ पर TCS और इन्फोसिस। सो हमको यहाँ पर 6-7% के आसपास IT stocks मिल रहे हैं। बट हो सकता है कि मेरा एसेट ने यहाँ पर आपको अल्फा 6.8 का डिलीवर किया है, आगे चलकर मे बी ये फंड आपको वो रिटर्न ना दे पाए, बट यहाँ पर जो मुझे बैलेंस पोर्टफोलियो लगता है, मैं अगर जाना चाहूँगा तो वो A B S L ninety six fund के साथ ही यहाँ पर जाऊँगा। सो फ्रेंड्स, ये मेरा ओवरऑल रिव्यू था पर्टिकुलरली तीनों फंड्स के बारे में। थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च इसकी लास्ट डेट है जहाँ पर आप ELSS schemes के अंदर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। 80C का आप यहाँ पर बेनिफिट ले सकते हैं। सबसे कम लॉक इन पीरियड जहाँ पर आपको मिलेगा 80C के लिए वो ELSS schemes होगी इक्विटी mutual funds के साथ में। सो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये रिव्यू यहाँ पर आपको, आप ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताएं। वीडियो अगर आपको ज़रा सा ही पसंद आता है तो इसको ज़रूर से लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसको ज़रूर से शेयर करें। फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर कुछ नई स्कीम्स के साथ में, कुछ नए फीचर्स के साथ में। जब तक के लिए गुड बाय।